हाय एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप सब बहुत अच्छे से होंगे। बहुत स्वागत है आप सभी का इस वीडियो में। एक बार फिर से हम यहाँ पे एक नए वीडियो में आपके एग्ज़ाम प्रिपरेशंस में थोड़ी सी हेल्प करने के लिए, थोड़ा सा मेरा कंट्रीब्यूशंस के लिए हम यहाँ पे अवेलेबल है आपके सामने। मेरी तरफ से बहुत शुभकामनाएं आपको आने वाली परीक्षाओं के लिए। मैं आशा करता हूँ कि आपकी पढ़ाई बहुत अच्छी चल रही होगी, अच्छे प्रिपेयर कर रहे होंगे। देखिए, अवध यूनिवर्सिटी के बीएड सेकेंड ईयर के थर्ड पेपर के पिछले पाँच छः सालों के क्वेश्चन पेपर को एनालिसिस करने के बाद, उसके पूरे अनसॉल्व को देखने के बाद, सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को देखने के बाद हम इस नतीजे पे पहुंचे हैं कि कुछ ऐसे सवाल हैं जो हर साल पूछे जाते हैं, कुछ ऐसे टॉपिक हैं जिससे सवाल बनते हैं। तो वो कौन से सारे टॉपिक हैं जहां से सवाल बनते हैं, इस वीडियो में हम आपके सामने लेकर आए। वन बाय वन डिस्कस करेंगे दोस्तों। ये पिछले छः साल पाँच साल के संपूर्ण पेपर के एनालिसिस है, इन्हीं के अंदर से आपके पेपर में क्वेश्चन बनते हैं। यूनिट अगर हम वन की बात करें दोस्तों, यूनिट अगर हम वन की बात करें तो यूनिट वन में आप तीन टॉपिक है। यूनिट वन आपका इस सब्जेक्ट में किसकी बात कर रहे हैं हम? Awadh university BEd second year third subject contemporary Indian education concern issue, समसामयिक भारतीय शिक्षा चिंता और मुद्दे। पहला यूनिट है दोस्तों education in pre colonial era, मतलब आज़ादी से पहले आ, उस समय हमारे आ, हमारी एजुकेशन सिस्टम कैसे हुआ करती थी, हमारी शिक्षा व्यवस्था कैसी हुआ करती थी, उस पर प्रकाश डालिए। तो तीन प्रमुख शिक्षा व्यवस्थाओं के सवाल पूछे जाते हैं और यही आपका यूनिट वन है। वो यूनिट वन क्या है कि आप इन तीनों से क्या समझते हैं? वैदिक कालीन शिक्षा, मुस्लिम कालीन शिक्षा और बौद्धिक कालीन शिक्षा। मतलब वैदिक एजुकेशन एरा, बौद्धिक एजुकेशन एरा और मुस्लिम एजुकेशन एरा, इन तीन मुस्लिम एजुकेशन एरा से आप क्या समझते हैं, इन कालीन शिक्षाओं में क्या समझते हैं? इन, इस समय जब शिक्षा के क्या उद्देश्य हुआ करते थे, शिक्षा क्या प्रक्रिया हुआ करती थी, क्या विशेषताएं थी उसकी शिक्षा की, क्या महत्व था और आज के युग में कितना इंपॉर्टेंट है, ये सवाल पूछा जाता है। अगर हम वैदिक कालीन की बात करें तो इसी के कुछ पॉइंट्स होते हैं, जैसे समापवर्तन संस्कार, विद्यारंभ संस्कार, गुरुकुल प्रणाली, ये उसी से जुड़ा हुआ टॉपिक है, ठीक है। अभी मुस्लिम कालीन शिक्षा की बात करें तो सिमिलरली सेम सवाल आपसे पूछा जाएगा कि क्या आदर्श, उद्देश्य, विशेषताएं थी, और इसी से जुड़ा हुआ टॉपिक है कि मकतब और मदरसा क्या होता है, बिस्मिल्लाह रस्म क्या होता है, इस्लामिक शिक्षा से आप क्या समझते हैं, इस पर प्रकाश डालिए, ठीक। अगर हम बौद्धिक शिक्षा की बात करें तो बौद्ध शिक्षा की उद्देश्य, आदर्श, विशेषताएं, गुण, वर्तमान जीवन में इसकी प्रासंगिकता, भ्रमण क्या है, ये भी एक नंबर में सवाल पूछा गया, तो भ्रम। इसके अलावा भी पवज्जा संस्कार एक होता है, उसके बारे में भी आपसे पूछा जाता है, ठीक है। उपनयन संस्कार, पवज्जा संस्कार, तो ये इसी की विशेषताओं के अंतर्गत आता है, तो ये सवाल आपसे पूछा जाता है। कैसे? बौद्धकालीन, मुस्लिमकालीन, वैदिककालीन, इन तीन कालीन शिक्षाओं की आदर्श, उद्देश्य, विशेषताएं, महत्व और वर्तमान शिक्षा में इसकी प्रासंगिकता का वर्णन करिए, ठीक है। एक नंबर में इसी से छोटे छोटे कुछ सवाल, मकतब मदरसा क्या होता है, उपनयन संस्कार होता है, पवज्जा संस्कार क्या होता है, स, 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 उपसंपदा संस्कार क्या होता है, विद्यारंभ, गुरुकुल, इस तरीके से एक एक नंबर में छोटे छोटे पॉइंट पूछ दिया जाता है। बाकी सेक्शन बी आठ नंबर में या सेक्शन सी पंद्रह नंबर में एक विस्तृत सवाल आपसे पूछा जाएगा कि इसकी आदर्श उद्देश्य विशेषताएं और वर्तमान जीवन में इसकी प्रासंगिकता का वर्णन करिए। ये सवाल कंफर्म दोस्तों ये तीन है, इन तीन में से आपको दो सवाल देखने को जरूर मिलेंगे, एक सवाल सेक्शन बी में और एक सवाल सेक्शन सी में, बड़े नंबर में, यानी कि पंद्रह और पाँच बीस तीन तेईस नंबर को यहाँ मिलेगा। दो नंबर आपको डेफिनेटली सेक्शन ए में मिल जाएंगे, मतलब ये एक पेज आपको पच्चीस नंबर का वेटेज रखता है, यहाँ से आपको पच्चीस नंबर के सवाल देखने को मिल सकते हैं आपके एग्जाम्स में। ठीक है, तो आप इसका एक बार स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा और इसकी तैयारी जरूर करिएगा। अब इसको पढ़ना कहाँ है, डिस्क्रिप्शन में जाइएगा, पहला जो लिंक होगा वो बौद्धकालीन, मुस्लिम कालीन और बौद्धिक वैदिक कालीन शिक्षा के तो संपूर्ण एक्सप्लेनेशन होगा, वहाँ पे आपको मिल सकता है। ठीक है, चलिए सेकंड टॉपिक में चलते हैं। आज़ादी से पहले शिक्षा व्यवस्था कैसी थी, उसमें सवाल के कैसे पूछे गए हैं। भारतीय शिक्षा के प्रसार में चार्टर्ड एक्ट अठारह सौ तेरह, अठारह सौ तेरह चार्टर्ड एक्ट को, शायद अठारह सौ तेरह चार्टर्ड को मैग्ना कार्टा, भारतीय शिक्षा का मैग्ना कार्टा कहा जाता है। क्यों कहा जाता है, क्या विशेषताएं थी, अठारह सौ तेरह में क्या था, क्या हुआ था, इसके बारे में आपसे सवाल पूछा जाता है। अठारह सौ तेरह भारतीय शिक्षा के इतिहास में एक बहुत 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 ही बड़ा रोल अदा करता है। ये पहला ऐसा वर्ष था जब ब्रिटिशर्स ने कुछ पैसे खर्च किए थे, खर्च करने की बात करी थी भारतीय शिक्षा। तो बड़ा ही बेहतरीन सा इंटरेस्टिंग टॉपिक है चार्टर्ड एक्ट अठारह सौ तेरह, इसके बारे में सवाल पूछता है। चार्टर्ड एक्ट अठारह में कुछ विवाद हुआ था, कुछ प्रॉब्लम हुआ था, उसी को सुलझाने के लिए एक मैकाले आए थे। मैकाले मिनट्स, मैकाले का विवरण पत्र, इसकी विशेषताएं, इसके शिक्षा पर प्रभाव, नित्यानंद सिद्धांत, thank you so much कि आपने यहाँ पे मेंशन किया। नित्यानंद सिद्धांत एक फिल्ट्रेशन थियरी इसी मैकाले ने दिया था। हालांकि मैकाले जो थे भारतीय शिक्षा के घोर विरोधी थे, मतलब भारतीय शिक्षा को नहीं, हिंदी शिक्षा भारतीय शिक्षा को नहीं पसंद करते थे, अंग्रेजी शिक्षा के फॉलोअर्स थे, चाहने वाले थे। तो उन्होंने एक मैकाले मिनट एक घोषणा पत्र, एक विवरण पत्र दिया था जिसके बारे में पूछना है। उसी में एक टॉपिक आता है नित्यानंद सिद्धांत, इसकी भी, इन दोनों की भी Videos बनी है, मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप वहां से देख लीजिएगा। ठीक है, यहाँ पे मैं भी आंसर नहीं बता सकता, मैं आपको क्वेश्चन बता रहा हूँ कि ये आपको पढ़ के जाना है। अब आइए, उसके बाद अठारह सौ तेरह के बहुत बाद अठारह सौ चौवन में एक और घोषणा पत्र आता है जिसे हम वुड का घोषणा पत्र कहते हैं, वुड का डिस्पैच कहते हैं। वुड का घोषणा पत्र, वुड का घोषणा पत्र काफ़ी इंपॉर्टेंट था। वुड का घोषणा पत्र इस उद-, के उद्देश्य क्या थे, इसके शिक्षा पर प्रभाव क्या था, इसका गुण दोष क्या था, और वुड के घोषणा पत्र की प्रमुख सिफारिशें क्या थी। भारतीय शिक्षा में वुड के घोषणा पत्र की संस्तुतियों के वर्णन के, मुझे ना थोड़ा कंफ्यूजन हो रहा है, मैग्ना कार्टा इसको कहा जाता है वुड का घोषणा पत्र को कि उसको अठारह सौ तेरह को कहा जाता है, मुझे लगता है इसी को कहा जाता है वुड के घोषणा। मैं एक बार चेक कर लूंगा, ठीक है, मैं थोड़ा सा कंफ्यूज हो गया यहाँ पे। चलिए, प्राच्य पश्चात विवाद, जो विवाद की बात करी थी ना अठारह सौ तेरह में जो घोषणा पत्र आया था, आज्ञा पत्र आया था। तो उसके बाद जो विवाद हुआ था उसी को प्राच्य पश्चात विवाद कहते हैं। तो ये वो टॉपिक है, ये वो पॉइंट है जहाँ से सवाल आपके बनते हैं। समझ आ रही है ना बात मैं क्या कहना चाहता हूँ? मैं ये कर बता रहा हूँ कि ये टॉपिक से आपके सवाल बनते हैं, सवाल पूछे जाते हैं। अब जैसे यहाँ पे चार टॉपिक है, प्राच्य पश्चात, वुड का घोषणा पत्र, मैकाले का विवरण पत्र और चार्टर्ड एक्ट। इन चार टॉपिक में से कोई ना कोई एक सवाल आपको कंफर्म देखने को मिलेगा। चारों आपस में ही जुड़े हुए हैं, बिल्कुल चारों आपस में जुड़े हुए हैं, वहाँ से एक सवाल आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, अब आइए बात कर लेते हैं गोखले बिल वर्धा शिक्षा योजना, इसी से जुड़ा हुआ टॉपिक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा जाता है कि गोखले बिल का वर्णन तथा प्राथमिक शिक्षा के क्षेत्र में प्रभाव, गोखले बिल की सार्थकता, योगदान गोखले बिल का, वर्धा शिक्षा योजना पर प्रकाश डालिए, इसकी विशेषताएं, योजना का नाम, इस तरीके से सवाल आपसे पूछे जाते हैं। चलिए ठीक है, यहाँ तक एक आपका यूनिट यहाँ पे कंप्लीट होता है। नेक्स्ट जो है आपका यूनिट नंबर फोर है, आई थिंक, हाँ जी फोर है। अब यहाँ पे तीन इंपॉर्टेंट टॉपिक है। पहला क्या है, समावेशी शिक्षा, जिसको इंग्लिश में इंक्लूसिव एजुकेशन कहते हैं। दूसरा दोस्तों जेंडर इश्यूज, लैंगिक मुद्दे। एक और तीसरा है दोस्तों, तीसरा है आपका शांति एजुकेशन, शांति शिक्षा, पीस एजुकेशन। ठीक है, तो ये तीन टॉपिक है, इन तीन टॉपिक से दो सवाल आपको देखने को मिलेंगे। पूछता क्या है कि शांति शिक्षा से क्या तात्पर्य है, पीस एजुकेशन से आप क्या समझते हैं, भारत की समस्याओं को कैसे ये, जैसे मान लीजिए कितनी आजकल कॉन्ट्रोवर्सी बढ़ रही है, इंटॉलरेंस, असहिष्णुता बढ़ रही है, एक धर्म के प्रति दूसरे धर्म के प्रति, एक जात के प्रति दूसरे, तो इस तरीके से जो अशांति है ना उसको ख़त्म करने के लिए शिक्षा कितना महत्वपूर्ण है, इस तरीके से। अध्यापक शिक्षा हेतु शांति शिक्षा के निहितार्थ की विवेचना करिए। एक, एक टीचर के लिए कितना इंपॉर्टेंट है, एक टीचर कैसे देश में शांति स्थापित कर सकता है, इस तरीके से सवाल। भारत में, भारत में राष्ट्रीय शिक्षा आंदोलन का, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट दोस्तों, भारत में राष्ट्रीय शिक्षा आंदोलन, ठीक है, नेशनल एजुकेशन मूवमेंट, ये भी यहाँ से सवाल पूछता है। अब आइए, शांति शिक्षा के साथ साथ मैंने आपको कुछ और भी बताया था, वो क्या बताया था, समावेशी शिक्षा, इंक्लूसिव एजुकेशन समझते हैं ना, मतलब एक ऐसी शिक्षा, देखिए इंक्लूसिव एजुकेशन अलग है और विशिष्ट एजुकेशन अलग है, स्पेशल एजुकेशन अलग है। जैसे पहले क्या होता था कि जो फिजिकली चैलेंज लोग थे, स्पेशल बच्चे थे, उनके लिए अलग एजुकेशन होती थी, फिर उसको बदल के इंक्लूसिव एजुकेशन लाया गया जिसमें दोनों बच्चों को एक साथ पढ़ाया जाता है, तो इसको इंक्लूसिव एजुकेशन, समावेशी शिक्षा कहते हैं। तो इसकी क्या विशेषताएं हैं, क्या उद्देश्य है, कितना आज के लिए रेलेवेंस है, ये आपको पूछना है। क्या जेंडर इश्यूज हैं, कितनी लैंगिक समस्याएं हैं हमारे पास, लड़का लड़की को पढ़ने में प्रॉब्लम, तो ये सारी चीज़ें कि लैंगिक मुद्दे से आप क्या समझते हैं। भारत की शिक्षा वर्तमान में कौन से लैंगिक मुद्दे, कौन कौन से लैंगिक मुद्दे हैं, कितने भी अभी जेंडर इश्यूज कितने हैं अभी, इसके प्रमुख बिंदु क्या हैं, या लैंगिक विभेद के कारण शिक्षा में लैंगिक समानताएं कितना ज़रूरी है, कि कैसे हम इक्वली कर सकते हैं, तो इस तरह के सवाल आपसे पूछता है। तो तीन टॉपिक आपने क्या देखा, समावेशी शिक्षा, लैंगिक मुद्दे और तीसरा क्या था दोस्तों, शांति शिक्षा। इन तीनों से आपको एक सवाल देखने को मिलेगा, आठ नंबर में कंफर्म देखने को मिलेगा। अब आइए कुछ और बात कर लेते हैं। एजुकेशन पॉलिसीज़ के बारे में आपसे सवाल पूछता है कि एजुकेशन पॉलिसीज़ की बात करें तो एन ई पी के बारे में भी पूछ सकता है। N C F two thousand five, national curriculum framework 2005 के बारे में भी, ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड जो राजीव गांधी जी ने चलाया था, मिड डे मील के बारे में आपसे सवाल पूछता है। ये छोटे छोटे सवाल, ये बहुत विस्तृत में नहीं पूछते। ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड से क्या समझते हैं, मिड मिड डे मील से क्या समझते हैं, वर्तमान में मिड डे मील को किस नाम से जाना जाता है। आर टी ई एक्ट 2009 दोस्तों, right R T E, right to R T E, right to education, right to education act के बारे में भी पूछता है आपसे, ये भी इंपॉर्टेंट सवाल है, ये ये पूछे जाने वाला सवाल है। आर टी ई है या फिर एजुकेशन पॉलिसी और एन सी एफ, इन तीन में से एक सवाल आपको देखने को जरूर मिलेगा। विशेष शिक्षा का अधिकार या विशेषताएं, इसके बारे में सब समझ आया। आर टी, एन ई पी और एन सी एफ, इन तीन में से एक सवाल आपको देखने को मिलेगा, कंफर्म देखने को मिलेगा, ठीक है। चलिए ये वो टॉपिक है। अब आप सोच रहे हो अरे यार इतना पढ़ना है, ये ना पढ़ना नहीं, बस आपको एक बार देखते हुए चले जाना है, ठीक है। चलिए शिक्षा आयोग, शिक्षा आयोग के बारे में, माध्यमिक शिक्षा आयोग की क्या विशेषताएं हैं, विश्वविद्यालय शिक्षा आयोग की क्या विशेषताएं हैं, इस तरीके से जो भी शिक्षा आयोग आए हैं हमारे लिए, राधा कृष्णन आयोग, माध्यमिक शिक्षा आयोग, इस तरीके से जो आयोग आए हैं हम उनके बारे में थोड़ा सा जानना है। अब थोड़ा सा एक और सवाल ये पूछ देता है कि संविधान, देखिए इतना घबरा, इतना आपको सारा नहीं पढ़ना है, क्योंकि ऑप्शन में देता है ना ए अथवा ये, तो इनमें से कोई एक आपको डेफिनेटली मिल जाएगा, ठीक है। तो बस आपको जितना हो सके पढ़ते हुए चलिए, ठीक है। हाँ, अब ये लास्ट पॉइंट होने वाला है, इनमें से भी सवाल आपसे कोई एक दो पूछ देगा। जैसे मोस्टली इंपॉर्टेंट एनसीईआरटी से आप क्या समझते हैं, एनसीटीई से क्या समझते हैं, इग्नू के बारे में पूछ देगा, और ये कुछ भी पूछ सकता है इसमें। इसमें मुझे लगता है एसएनडीटी के बारे में भी पूछ, ये चार जो है मुझे इंपॉर्टेंट लगता है। बाकी एनसीईआरटी, इग्नू, एकलव्य, यूनेस्को, वनस्थली विद्यापीठ, एनआईओएस, नालंदा विश्वविद्यालय, इन तीनों के बारे में कुछ भी, इन सब के बारे में कुछ भी आपसे पूछ सकता है कि इसके बारे में आप क्या समझते हैं, इस पर प्रकाश डालिए, इसकी शैक्षिक संरचना या शिक्षा में इनके कार्य, इनके वर्णन, शिक्षा में इनके योगदान की व्याख्या करें। तो ये कंप्लीट आपका दोस्तों पिछले पाँच छः सालों में पूछे गए सवाल है। आपको बहुत ज़्यादा लग रहा होगा ना, बिल्कुल ज़्यादा नहीं है। एक एक वीडियो में हर एक टॉपिक को क्लियर किया गया। आप डिस्क्रिप्शन में आइएगा, आपको वहाँ पे वीडियो का लिंक मिल जाएगा। एक ही वीडियो में बहुत सारे टॉपिक को भी यहाँ पे कवर कराया गया है, तो बिल्कुल घबराने की ज़रूरत नहीं है आपको। आपको क्या करना है दोस्तों, पसंद आई है तो वीडियो लाइक कर दीजिएगा, नहीं जुड़े हैं चैनल से तो सब्सक्राइब करके चैनल से जुड़ जाइएगा। ऐसे ही आपको Videos मिलते रहेंगे। डिस्क्रिप्शन एक बार चेक करिएगा, कमेंट में एक बार चेक करिएगा, वहाँ पे आपको इंपॉर्टेंट Videos को लिंक मिलेंगे, वहाँ से आप देखिएगा, पढ़िएगा, अच्छे से पेपर दीजिएगा, बहुत अच्छा पेपर हो जाएगा, घबराने की ज़रूरत नहीं है। मैं वीडियो इसलिए नहीं बनाता हूँ कि आपको डराऊँ, <laughs> मैं इसलिए वीडियो बनाता हूँ कि आपकी थोड़ी हेल्प कर सकूँ कि किस टॉपिक से सवाल पूछे जाते हैं, उसको एक ही बार देख लेंगे आप। देखिए समय समय अब आप अगर ख़राब कर रहे हैं तो आप अपना नुकसान कर रहे हैं, क्योंकि अब कुछ दिन बचे हैं पढ़ाई एग्जाम्स के, तो यहाँ पर ख़राब करने का कोई मतलब नहीं है। पढ़ लीजिए जितने समय बचे हैं, पढ़ लीजिए अच्छे से, ठीक है।
क्योंकि अब उसके बाद फिर दोबारा इन टॉपिक को तो आपको पढ़ने, अभी दोबारा बीएड का एग्जाम तो देना नहीं है, तो जितने भी समय बचे हैं उसको यूज़ कर लीजिए। अब तक तो मस्ती में ही निकल गई, लेकिन अब जो समय बचे हैं उसको यूज़, एक एक टॉपिक को क्लियर करिए। जैसे पहले क्लियर कि हम वैदिक कालीन, मुस्लिम कालीन, बौद्धकालीन, इन तीन कालीन शिक्षाओं को ख़त्म करके ही उठेंगे, ठीक है, ये हो गया। फिर आ जाइए, फिर आ जाइए वुड का घोषणा पत्र, मैकाले का विवरण पत्र और, और वो चार्टर्ड एक्ट 1813, इन तीन प्राच्य पश्चात इनको ख़त्म करिए, बस खत्म। दो जैसे ख़त्म करेंगे आपको लगेगा वाह अभी तो बहुत पढ़ लिए, मज़ा आ गया। फिर आ जाइए शांति शिक्षा, समावेशी शिक्षा, और एक क्या था, शांति शिक्षा, समावेश, लैंगिक मुद्दे, ये छोटे छोटे जनरल टॉपिक है, ख़त्म खलास, ठीक है। इस तरीके से करेंगे पाँच से छः दिन में खलास, बढ़िया, ठीक है, टेंशन नहीं लेना। Videos मिलेंगे आपको, देखते रहिए। बहुत शुक्रिया वीडियो को देखने के लिए, पसंद आई तो लाइक कर दीजिएगा, नहीं जुड़े चैनल सब्सक्राइब करके सब्सक्राइब करके चैनल से जुड़ जाइएगा। अगले वीडियो में मिलेंगे, तब तक अपना खूब ख्याल रखें, पढ़ते रहिए। बहुत बहुत शुभकामनाएं आपको मेरी तरफ से। जय हिंद, जय भारत।